और एक विश्वास के साथ आप लोगों से कहना चाहूंगा जितने लोग आस्था पर कथा सुन रहे हो जितने फेस्बूक यूटूब पर सुन रहे हो जितने लोग माले गाओं की ये पवित्र भूमी पर बेट कर कथा सुन रहे हो दिल से कहूं आप लोगों से आप स्विकार करियेगा दुख की घड़ी में कोई आए चाहे ना आए अगर आपने दिल से करजा हो गया समस्या विकट हो गई तकलीब बढ़ गई दुख बढ़ गया आप संकर भगवान के मंदिर में जाकर ये जरूरी नहीं है उस मंदिर हो उस मंदिर में एक लोटा जल चड़ाना चालूर कर दो दीरे दीरे दुख काटना प्रारम कर देगा काटेगा दुख बस जल चड़ाने का एक नियम है शिर जी का शंकर भगवान को जो जल चड़ाया जाता है दुख काटने के लिए तकलिफ काटने के लिए कष्ट मिटाने के लिए तो एक नियम है शंकर भगवान का जल चड़ाने का जो नियम है जिसे ये गोल जलाधारी है यहां से पानी गिरता है ये शिवलिंग है ये दो जो भगवान का पानी जहां बेह कर जाता है ये गोल में से तो यहां जो इस्थान है ये सीधे भाग पर गणेजी विराजमान है लेफ्ट भाग में कार्ती के जी है बीच में एक मोटी सी लाइन होती है जहां सुक सुन्दरी है उपर से जो बून्द बून्द पानी गिर रहा है वो शंकर भगवान की पाँच लड़कियां है जया, विशहरा, सामलिबारी, दवतली और देव जहां गोल भाग है जहां शिविलिंग रखा हुआ है ये माता पारवती जी का हस्त कमल है जिसको पीठी का कहते हैं महाराज कि जल चड़ाने का नियम है जब हमारे उपर दुख होता है, तकलिफ होती है लुआज है कश्त होता है, बड़ी परेशानी होती है तो हम जल चड़ाते हैं तो उस जल को चड़ाने का नियम है पहले गनेजी का स्थान, कार्तिके का स्थान, अशुक सुन्दरी की जगा, फिर माता पार्वती की पीठी का, उसके बाद जला धारी को इस्मर्ण करकर जल धीरे धीरे शंकर भगवान पर छोड़ा जाता है, जब धीरे धीरे शुजी पर जल चड़ाएं, उसके बाद में प्रारम करो, और उसको कहना जरूर, तेरे दरवार से कोई खाली नहीं गया मेरे शंभू, मैं नहीं जानती, मैं तो इतना जानती हूँ कि कंकर शंकर है, और तू सुनता जरूर है, ब्रह्मा ब्रह्म लोक में है, भगवान विष्णु वेकुंत लोक में है, पर मृत्तियू मन कर रहा है इस डाइरेक्ट शीव जीप पर चड़ाना ओ entsprech नहीं मना नहीं शिव तत्व किसको कहते है संकर का गुणगान शिव का इस्मरं भगवान संकर का मंत्र जापक erhö को कहते हैं यह वही समझ सकता है जिसके भी तर्षिव समाया होगा और एक विश्वास के साथ आप लोगों से कहना चाहूंगा जितने लोग आस्था पर कथा सुन रहे हो जितने फेस्बूक यूटूब पर सुन रहे हो जितने लोग माले गाओं की ये पवित्र भूमी पर बेट कर कथा सुन रहे हो आप दिल से उसकी कथा सुनना इस वानी का इस व्यासपीट का एक शब्द हो सकता है हास्पीटिल में पढ़ा हुआ कोई व्यक्ति करजे में डूबा हुआ कोई व्यक्ति गलत वैसन में पढ़ा हुआ कोई व्यक्ति को आपके द्वारा निकली हुई बानी से भी बाहर निकाल सकता है जैसे उस मा को कहा किसी ने सियोर वाला महराज कहता है एक बार चले तो जा संकर जी के मंदिर में उसने पत्र में लिखा जब वो सियोर वाला महराज कहता है चला चला कर कहता है सारी समस्या का तो जा साद सौल में उस बच्चे की वाणी बापी सासकी है जुट पानी नहीं थी जब वो बाणी मेरा महदेव दे सकता है वो देखो उस मा के चेहरे की खुशी उस मा के चेहरे की रोनक का जिसका बेटा साद साल बाद बोला हो उसका आनंद देखिए कि कितना होगा कितना आनंद होगा एक बात और अच्छे से समझ लीजिए जो बच्चे चेटचड़े होते हैं चाए घर में बेटे हों, बहुए हों, स्पास हो, ससुर हो परिवान में छोटे छोटे बच्चे हों चेटचड़ प्रवत्ति करते हों या चेटचड़ा सुभाव हो जड़ा जड़ा सी बात में कुरोद आजाता हो बोलने का भान नहीं रहे पाता हो शब्दों के बान चलते हो तो महराज परदोश के दिन परदोश काल में बेलपत्री के पेड़ के नीचे एक जो पत्ता आपके पास में हो पान का मिल जाए तो पान का पीपल का मिल जाए तो पीपल का बेलपत्र का मिल जाए तो बेलपत्र का उस पत्ते पर मातल थोड़ा सा शहर और साथ दाने चावल के रख कर घी का दिया लगा दो महराज और थोड़ा सा जल हाथ की अंजिली में लेकर भगवान देव अदिदेव महादेव का इसमर्ण करकर कि इस बेल पत्री के व्रच्छ के नीचे माता लच्छमी, पारवती, सरस्वती, विराजमान है इसी बेल पत्री के पेड़ के नीचे मेरे देवदी देव महादेव का बारा जोतिलिंग का सुरूप दगठे उनका इसमर्ण करकर जल चड़ा दीजिये और उसका इसमर्ण कर लो जो चिड़ प्रवत्ती करता को रोध करता है जिसको बोलने का भान नहीं होता हो सम्मान नहीं देता हो अब शब्द करते हैं उनका इसमर्ण करकर छोड़ेंगे एक दम एक प्रदोष करेंगे दूसरे प्रदोष तक तो आपको कोई दिक्कती नहीं हो दो तीन प्रदोष करकर देखिए बाबा करपा कर तीन जगहां पर अगर कोई बिमारी ऐसी हो गए कि वो समाप्त नहीं हो रही बड़ी बड़ी तकलीफ मतलब एक वार दवाई अगर चालू हो गई तो दवाई बंदी नहीं हो रही है तो उसके लिए आपको तीन जगहां पर जल चड़ाना प्रारम कर दो मत्र एक हपते एक हपते से ज़्यादा चड़ाना भी नहीं पड़ेगा जैसे एक हफ्ते आप टेबलेट लेते हो, गूली लेते हो, एक हफ्ते चड़ाना प्रारम करतो, सबसे पहले बेल पत्री के पेड़ के नीचे, क्या करना है, जल का पात्र लेना है, उसमें दो दाने चावल के डालना, दो दाने अक्षत के डाली है, पहले बेल पत्री के पेड़ के नीचे जाओ, वहाँ जल चड़ाओ, फिर जाईए पीपल के ब्रक्ष के नीचे, वहाँ जल चड़ाईए, आकरी में, या तो शमी के नीचे, या फिर आउले के नीचे, इन दोनों में से कोई एक ब्रक्ष जिसक शंकर भगवान पे चड़ा हुआ जल जो बहकर जाता है उसको तीन जगा पर जरू लगाना चाहिए ध्यान से सुनिएगा नव ग्रहर जो शरीर पर राहू के तू मंगल बुद्शनी परिसान करते हैं उसकी समाप्ति के लिए शिव पर चड़ा हुआ जल नेनों पर कंठ पर म अस्थिश कपर तीन जगहां पर जिसके परती दिन शिव पर चड़ा हुआ जल लगता है उसको कभी नवगर परिशान नहीं कर सकते शंकर की कृपा बरस तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लेकियोगी तो वीडियो को लाइक करें वीडियो को ज्यादा से झाल झाल झाल